नमस्कार, SBT news में आपका स्वागत है। पेश है 13 जुलाई मंगलवार दोपहर 12:15 बजे राजस्थान की 12 बड़ी खबरें। जयपुर एयरपोर्ट पर कस्टम विभाग ने कल रात दुबई से आए एक यात्री के पास से 68,93,000 रुपए की कीमत का सोना पकड़ा है। यात्री मिक्सर ग्राइंडर की मोटर के अंदर सोना छिपाकर लाया था। सोने का वजन करीब 1400 ग्राम है। कस्टम विभाग ने यात्री को गिरफ्तार कर लिया है। कस्टम अधिकारियों के अनुसार सोमवार देर रात दुबई से जयपुर पहुंची एयर इंडिया की फ्लाइट में ये यात्री आया था। यात्री का लगेज जब स्कैनिंग मशीन से चेक करके निकाला तो उसमें मिक्सर ग्राइंडर डिटेक्ट होने के साथ अन्य दूसरी धातु डिटेक्ट हुई। शक होने पर जब यात्री से पूछताछ की गई तो वो घबरा गया और कोई संतोषजनक जवाब नहीं दे सका। राजस्थान विधानसभा में वैश्विक महामारी तथा लोकतंत्र के समक्ष चुनौतियों पर एक दिवसीय सेमिनार 16 जुलाई को होगी। राष्ट्रमंडल संसदीय संघ राजस्थान शाखा के तत्वाधान में आयोजित सेमिनार 2 सत्रों में होगी। विधानसभा के सचिव प्रमिल कुमार माथुर ने बताया कि उद्घाटन सत्र शुक्रवार 16 जुलाई सुबह 11 बजे आरंभ होगा। इस सत्र के मुख्य अतिथि पूर्व केंद्रीय वित्त मंत्री पी चिदम्बरम होंगे। सत्र को राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी, मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत, नेता प्रतिपक्ष श्री गुलाबचंद कटारिया और राजस्थान शाखा के सचिव श्री संयम लोढ़ा संबोधित करेंगे। Rajasthan state beverage corporation limited एवं Rajasthan state Ganganagar sugar mills ने अपने लाइसेंस धारियों को डिजिटल सुविधा से जोड़ दिया है। बैंक ऑफ बड़ौदा के माध्यम से डायनेमिक कोड सुविधा का जयपुर में शुभारंभ हुआ। इसके अंतर्गत लाइसेंसधारी विभाग की वेबसाइट के माध्यम से चालान का भुगतान बिना किसी बैंक शाखा में जाकर QR code scan करके भुगतान कर सकेगा। भुगतान की सूचना प्राप्त होते ही अनुज्ञाधारी को तुरंत ही लिकर का वितरण किया जा सकता है। देश में मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम 12 सितंबर को होगा। नए शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने सोमवार को अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए इसकी जानकारी दी। प्रधान ने बताया कि MBBS, BDS courses में एडमिशन के लिए एंट्रेंस एग्जाम अब 12 सितंबर 2021 को आयोजित किया जाएगा। वहीं परीक्षा के लिए आवेदन प्रक्रिया 13 जुलाई शाम 5 बजे से होगी। राजस्थान के उदयपुर में पुरी की तर्ज पर भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा पूरे शहर में निकलती है। इसमें बड़ी संख्या में शहरवासियों के साथ देसी विदेशी पर्यटक भी पहुंचते थे। लगातार दूसरे साल कोरोना संक्रमण के चलते जगन्नाथ रथ यात्रा को सांकेतिक तौर पर ही निकाला गया। इसके तहत जगदीश मंदिर पुजारी परिवार के चुनिंदा सदस्यों की मौजूदगी में सांकेतिक रथ को मंदिर परिसर में ही घुमाया गया। अयोध्या में बनने जा रहे भव्य राम मंदिर में सिरोही जिले का बड़ा योगदान है। मंदिर निर्माण के लिए काम में लिए जाने वाले पत्थरों समेत गर्भगृह में लगने वाली 9 शिलाएं भी पिंडवाड़ा में तराशी गई। अब जब अयोध्या में 25 सालों से बंद पड़ी स्टोन कटिंग की मशीनों की जरूरत पड़ी तो पिंडवाड़ा के ही इंजीनियर्स ने वहां उनको फिर से शुरू किया। 2 दिन पहले ही पिंडवाड़ा से अयोध्या गए इंजीनियर्स ने मशीन की तकनीकी खराबी को सही किया।
जयपुर में एसीबी ने बीवीजी को 276 करोड़ रुपए बकाया भुगतान के बदले 20 करोड़ रुपए रिश्वत मांगने के मामले में आरोपी ग्रेटर निगम की निलंबित मेयर के पति राजा राम गुर्जर व बीवीजी के ओमकार सप्रे का वॉइस सैंपल लेने को कोर्ट में अर्जी दायर की। सीएमएम कोर्ट ने मामला सुनवाई के लिए एसीएमएम 2 कोर्ट में भेज दिया। मंगलवार को बहस होगी और आरोपियों की ओर से भी अर्जी का जवाब दिया जाएगा। राजस्थान लोक सेवा आयोग आज राजस्थान प्रशासनिक सेवा RAS परीक्षा 2018 का परिणाम घोषित कर सकता है। आज इस परीक्षा के साक्षात्कार का अंतिम दिन है। साक्षात्कार पूरा होते ही आयोग परिणाम जारी कर सकता है। राजस्थान में तबादला नीति को धरातल पर उतरने से पूर्व 14 जुलाई से राजकीय कर्मचारियों अधिकारियों के तबादले की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। राज्य सरकार ने 14 जुलाई से 14 अगस्त तक तबादलों से प्रतिबंध हटाया है। ये प्रतिबंध एक महीने के लिए हटाया गया है। इस अवधि के दौरान आवेदक वेबसाइट या फिर पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। थर्ड ग्रेड शिक्षकों के तबादलों पर फिलहाल सरकार ने कोई निर्णय नहीं लिया है। पेट्रोल, डीजल और घरेलू गैस सिलेंडर की बढ़ी हुई कीमतों को लेकर प्रदेश भर में केंद्र सरकार के खिलाफ कांग्रेस का हल्ला बोल कार्यक्रम जारी है। एआईसीसी और प्रदेश कांग्रेस कमेटी के आह्वान पर कांग्रेसी कार्यकर्ता अलग अलग अंदाज में बढ़ती महंगाई पर केंद्र सरकार के खिलाफ विरोध दर्ज करवा रहे हैं। कोटा में यूथ कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने इसका अनूठा तरीका अपनाया। वे करीब 300 मीटर तक दंडवत करते हुए भगवान गणेश जी के मंदिर पहुंचे और उनके दरबार में अपनी अर्जी लगाई। 10 साल बाद भीलवाड़ा पधारे तेरा पंथ धर्म संघ के आचार्य महाश्रमण का सेंती स्थित शांति भवन में मेवाड़ स्तरीय स्वागत समारोह हुआ। कार्यक्रम में मेवाड़ के विभिन्न इलाकों से श्रद्धालु और श्रावक शामिल हुए। इस कार्यक्रम में विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया, सांसद सीपी जोशी, विधायक चंद्रभान सिंह समेत कई जनप्रतिनिधियों और प्रबुद्ध लोगों ने आचार्य महाश्रमण का अभिनंदन किया। कई कोर्ट केस और रिश्वत कांड मामले से चर्चित राजस्थान लोक सेवा आयोग की RAS 2018 भर्ती अंजाम तक पहुंच रही है। इस बीच सदस्य राजकुमारी गुर्जर का अजमेर कार्यालय में स्थित चैम्बर बंद रहा। उन्हें RAS के साक्षात्कार बोर्ड में शामिल नहीं किया गया। अध्यक्ष सहित 3 अन्य बोर्ड में अभ्यर्थियों के साक्षात्कार लिए। आयोग के कार्यक्रम अनुसार मंगलवार को साक्षात्कार का अंतिम दिन है। आयोग परिसर और आसपास की चाय की थड़ियों पर बैठे रहे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT news के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।